आपका स्वागत है Apna Study Lecture यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, यूपी लेखपाल के एग्जाम से रिलेटेड और कृषि जागरूकता का जो ये कृषि के जागरूकता यानी खेतों की बारे में जानकारी, इससे रिलेटेड ये जो कि सीरीज चल रही है, इस सीरीज में हम बात करेंगे आज डिसमिल क्या है, एक डिसमिल में कितने वर्ग कड़ी होता है, कितने वर्ग फुट होते हैं और कितने वर्ग गज होते हैं, कितने वर्ग मीटर हैं, ये डिटेल में आज बात करेंगे। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो को यदि आपने स्टार्ट कर दिया है तो वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको ये पता चल सके कि डिसमिल में किस प्रकार से हम क्षेत्रफल निकालते हैं खेतों का। तो इससे पहले आप पिछला वीडियो देख लीजिएगा जो कि हमने अपलोड कर दिया है कि खतौनी के माध्यम से आप अपने खेतों का क्षेत्रफल या बीघे में कन्वर्ट किस प्रकार कर सकते हैं। आई बटन ऊपर मिल जाएगा वहाँ से, या तो आप PLAYLIST पे जा सकते हैं, वहाँ से भी आप वीडियो को देख सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं बिना समय गंवाए हुए। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें, वीडियो को लाइक भी करें। तो देखिए डिसमिल क्या है। डिसमिल जैसे कि किसी क्षेत्र का हेक्टेयर, क्योंकि एक ऐसा ही मात्रक होता है जो कि हेक्टेयर होता है, जो कि हम गवर्नमेंट जो ज़मीन को नापती है वो हेक्टेयर में नापती है। तो अगर डिसमिल में नापती है तो वो भी ये डिसमिल भी एक ऐसी इकाई है जिसको हम खेतों का क्षेत्रफल निकालते हैं। ठीक है, तो एक डिसमिल में कितने वर्ग कड़ी होता है और कितने वर्ग फुट होता है इसके बारे में जानते हैं। तो देखिए दोस्तों, एक डिसमिल जो होता है, एक डिसी, डिसमिल जो होता है, ये देखिए ये होता है एक डिसमिल बराबर होता है, ये होता है आपका एक हज़ार वर्ग कड़ी। क्या होता है? एक हज़ार वर्ग कड़ी। ठीक है, एक हज़ार वर्ग कड़ी होता है। अब एक हज़ार वर्ग कड़ी को आप क्या लिख सकते हो? एक हज़ार वर्ग कड़ी को आप लिख सकते हो, क्योंकि आप जानते हो कड़ी, कड़ी क्या होता है, जिसको जरीब बोलते हैं। जरीब का वीडियो हमने अपलोड कर दिया है, तो आप Apna Study Lecture यूट्यूब चैनल के PLAYLIST पे जाइए, वहाँ से आप जरीब सर्च करिएगा बाई Apna Study Lecture यू, तो आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो जरीब क्या है उसके बारे में हमने पिछली वीडियो में बात किया था। एक जरीब क्या होती है, देखिए एक लोहे की एक जंजीर होती है जिसमें कड़ी लगी होती है और ये कड़ी सौ कड़ी होती है। ठीक है, सौ कड़ी होती है, उसके बारे में डिटेल में बात की है। बात करते हैं एक कड़ी, ये जो कि ये यहाँ से जुड़ी रहती है, एक कड़ी होती है। इसी प्रकार सौ कड़ी वर्ग मीटर, यानी अगर आप इसको बदलें एक एक वर्ग कड़ी, यानी एक कड़ी एक कड़ी एक कड़ी मिला के एक वर्ग कड़ी बनेगा। उसी प्रकार सौ वर्ग कड़ी माने एक हज़ार वर्ग कड़ी, एक हज़ार वर्ग कड़ी जो होगा वो हो जाएगा आपका एक डिसमिल। ठीक है, वहीं बात करते हैं एक कड़ी, एक कड़ी की लंबाई कितनी होती है? एक कड़ी की लंबाई होती है, ये होता है आप सात दशमलव बानवे इंच। कितना होता है? सात दशमलव बानवे इंच। वहीं अगर बात करते हैं, अगर इसको फुट में बदलें तो कड़ी को एक फुट बारह बारह इंच में एक फुट होता है। अगर फुट में बदलते हैं तो यह आपका हो जाएगा जीरो दशमलव छः फुट, एक कड़ी की लंबाई हो जाएगी। ठीक है, अगर इसको देखिए फुट में बदलना है तो क्या करेंगे, अगर ये इंच में हो गई, अब एक हज़ार कड़ी तो होती है, ठीक है, एक हज़ार ये हो जाएगा आपका वर्ग, वर्ग कड़ी। ठीक है, अब ये वर्ग कड़ी है, इसको अगर हम बदलते हैं तो इसको क्या लगते हैं, वर्ग को अगर यहाँ से स्क्वायर कर दें तो यहाँ पे आप स्क्वायर लगा सकते हैं, एक, एक कड़ी का स्क्वायर लगा सकते हैं। ठीक है, ये हो जाएगा आपका एक हज़ार गुणित एक कड़ी का स्क्वायर कर सकते हैं। ठीक है, एक कड़ी को अगर फुट में बदलते हैं तो एक फुट की लंबाई हमने बताई आपको कितना होता है, जीरो दशमलव छः छः यानी स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अगर इसको एक हज़ार में मल्टीप्लाई यानी गुणा कर देंगे और जीरो दशमलव छः छः का मतलब दो बार इसको गुणा करेंगे, जीरो दशमलव छः में छः को दो बार गुणा करेंगे और फिर एक हज़ार से गुणा करेंगे तो ये लगभग कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा गुणा करने के बाद ये टोटल आ जाएगा आपका चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग फुट में बदल जाएगी। ठीक है, कितना बदल जाएगी, ये हो जाएगा चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग फुट। ये हो जाएगा एक कड़ी बराबर, एक कड़ी बराबर सौ एक हज़ार वर्ग, एक डिसमिल बराबर एक हज़ार वर्ग कड़ी हो जाएगा और एक डिसमिल बराबर हो जाएगा आपका, एक डिसमिल बराबर कितना हो जाएगा, एक डिसमिल बराबर आपका हो जाएगा, एक डिसमिल बराबर हो जाएगा आपका चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग फुट। ठीक है, अगर आप फुट को बदलना है तो फुट को अगर गज में बदलना है तो एक गज बराबर कितना होता है, एक गज बराबर होता है, एक गज बराबर होता है तीन फुट। कितना होता है, तीन फुट। अब देखिए एक गज बराबर तीन फुट होता है तो अगर एक फुट की वैल्यू निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, एक बटे तीन गज हो जाएगा। अब यहाँ पे वैल्यू कितनी आई थी, यहाँ पे वैल्यू आई थी आपका चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग फुट। वर्ग फुट को आप क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं एक फुट का स्क्वायर कर सकते हैं, क्योंकि वर्ग में बदल जाएगा। अब एक फुट की वैल्यू आपको पता हो गई है कितना होता है, एक बटे तीन गज। यानी इसको आप क्या कर सकते हैं, इसको आप लिख सकते हैं हम चार सौ पैंतीस दशमलव छः गुणित एक बटे तीन, एक बटे तीन गज, गज का स्क्वायर कर देंगे। अब इसको क्या कर सकते हैं, ये हो जाएगा आपका चार सौ पैंतीस दशमलव छः गुणित एक बटे नौ गज वर्ग गज हो जाएगा, वर्ग गज हो जाएगा। ठीक है, अब अगर नौ से इसको डिवाइड कर देते हैं तो ये लगभग कितना कट जाएगा, ये वैल्यू जो आएगी ये आपकी आएगी फोर्टी एट यानी अड़तालीस दशमलव चार वर्ग गज। तो अब एक डिसमिल की वैल्यू कितनी आ गई, एक डिसमिल की वैल्यू आ गई आपकी, एक डिसमिल की वैल्यू कितनी आ गई, एक डिसमिल की वैल्यू आ गई आपकी अड़तालीस दशमलव चार वर्ग गज। ठीक है, तो एक डिसमिल बराबर होता है एक हज़ार वर्ग कड़ी। एक डिसमिल बराबर ये भी होता है चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग फुट। अब अगर इसको मीटर में बदलना है तो मीटर में क्या करना पड़ेगा, देखिए मीटर को बदलने के लिए अगर इसको आप मीटर में बदलना चाहते हैं तो ये भी जानते होंगे आपकी एक गज बराबर कितना होता है। एक गज बराबर होता है जीरो दशमलव नौ सौ चौदह मीटर। ठीक है, एक गज में जीरो दशमलव नौ लगभग एक मीटर के बराबर होता है। एक मीटर से थोड़ा कम होता है लेकिन लगभग एक मीटर के बराबर होता है। ठीक है, एक गज बराबर, क्योंकि तीन फुट, तीन फुट का मतलब एक आपके बाँह से लेके आपके सीने तक की लंबाई हो जाएगी, आपकी अंगुलियों से लेके सीने तक। तो देखिए अगर इसको यहाँ पे आपका लिखा है कितना वर्ग गज, तो आपका देखिए अड़तालीस दशमलव चार गुणित में ये हो जाएगा गज का स्क्वायर, कर सकते हैं आप। ठीक है, गज का स्क्वायर क्योंकि वर्ग स्क्वायर है तो गज का स्क्वायर कर सकते हैं। तो गज, एक गज बराबर होता है आपका जीरो दशमलव नौ एक चार मीटर। तो अब इसका गुणा कर देंगे तो इसमें अड़तालीस दशमलव चार गुणित ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव नौ सौ चौदह ये हो जाएगा आपका मीटर में स्क्वायर, इसको आप कर देंगे क्योंकि एक गज बराबर इतना होता है, ठीक है। ये रख देंगे टोटल। अगर इसको रख देते हैं तो इसको गुणा करने के बाद देखिए, अगर इसको गुणा करते हैं तो ये लगभग आ जाएगा आपका चालीस दशमलव चार चार, ये हो जाएगा वर्ग मीटर। यानी आप इसको कह सकते हैं चालीस दशमलव चौवालीस वर्ग मीटर जो होता है एक डिसमिल के बराबर होता है। ये बात आपको समझ में आई होगी। देखिए अगर टोटल हम डिटेल में लिख देते हैं तो देखिए एक, एक डिसमिल बराबर, एक डिसमिल बराबर होता है एक हज़ार वर्ग कड़ी, ठीक है, एक हज़ार वर्ग कड़ी चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग फुट, कितना हो जाएगा वर्ग फुट। और कितना हो जाएगा, एक डिसमिल बराबर है ये सारे मान। अगर इसको हम गज में बदलते हैं तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा अड़तालीस दशमलव चार वर्ग वर्ग गज, ठीक है। वहीं मीटर में बदलते हैं तो ये हो जाएगा आपका चालीस दशमलव चार चार वर्ग मीटर। ये बात आपको समझ में आई होगी। तो एक डिसमिल बराबर इतना डाटा होता है, आप इसको याद कर लें, एग्जाम में भी पूछ सकता है और किसान भाइयों को जिनको ये पता नहीं है उनको ये भी बात पता चल जाएगी। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगा। जो दोस्त चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचे। यदि आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है सतहत्तर जीरो अड़सठ सैंतालीस नौ सौ उन्नीस, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं।